देवनारायण जी की कथा, लोकदेवता देवनारायण जी का जीवन परिचय। उपनाम आयुर्वेद के ज्ञाता, राज्य क्रांति के जनक, विष्णु के अवतार, गुर्जर जाति के आराध्य देव। जीवनकाल माइनस एक हजार दो सौ तैंतालीस से बारह सौ नब्बे। देवनारायण जी का जन्म, इनका जन्म गौदड़ावत आसींद भीलवाड़ा के पास मालासेरी के जंगलों में बारह सौ तैंतालीस ई में माघ शुक्ल षष्ठी को हुआ था। पिता सवाई भोज भोजा देवनारायण जी के पिता थे। माता सेआऊ खटानी देवास, मध्य प्रदेश देवनारायण जी की माता थी। वास्तविक नाम उदय सिंह उदय जी देवनारायण जी वास्तविक नाम था। पत्नी पीपल दे धार नरेश जयसिंह की पुत्री देवनारायण जी की पत्नी थी। संतान बालावा बाली। घोड़ा लीलागर। देवनारायण जी मुख्य मंदिर सवाई भोज का मंदिर आसींद भीलवाड़ा, यहाँ मेला भाद्रपद शुक्ल सप्तमी को लगता है। देवनारायण जी के मंदिरों व देवरों में उनकी प्रतिमा के साथ ईंटों की पूजा की जाती है। इनके मेले के दिन गुर्जर जाति के लोग दूध नहीं बेचते, दही नहीं जमाते हैं। मंदिर में नीम के पत्तों का प्रसाद चढ़ाया जाता है। लोकदेवता देवनारायण जी की कहानी। इनके पिता इनके जन्म से पहले ही भिनाई के शासक राव दुर्जन से युद्ध करते हुए अपने तेईस भाइयों सहित मारे गए थे। तब इनकी माता सयाओ इन्हें लेकर अपने पीहर मालवा चली थी। इनका लालन पालन ननिहाल में ही हुआ था। दस वर्ष की अल्पायु में वे पिता की मृत्यु का बदला लेने राजस्थान की ओर लौट रहे थे तो मार्ग में धारा नगरी में जयसिंह देव परमार की पुत्री पीपल दे से इन्होंने विवाह किया। बगड़ावत महाभारत। देवजी ने अपने पिता व भाइयों की मृत्यु का बदला लेने के लिए लंबी लड़ाइयाँ लड़ी व दुर्जनशाल का वध किया। देवजी और बगड़ावतों से संबंधित इन्हीं गाथाओं का वर्णन बगड़ावत महाभारत कहलाता है। बगड़ावत महाभारत की रचना लक्ष्मी कुमारी चुंडावत ने की थी। देवनारायण की फड़ गुर्जर भोपो द्वारा जंतर नामक वाद्ययंत्र के साथ बांची जाती है। सभी लोकदेवताओं की फड़ में ये सबसे प्राचीन व सबसे लंबी फड़ है। 2 सितंबर उन्नीस सौ बानवे को देवनारायण जी की फड़ पर पाँच रू का डाक टिकट जारी किया गया। ये राजस्थान में फड़ पर जारी किया गया सर्वप्रथम डाक टिकट है। स्वयं देवनारायण जी पर भी 2011 में पाँच रू का डाक टिकट जारी हुआ है। देवनारायण जी ने 1290 में मुस्लिम आक्रमणकारियों से युद्ध करते हुए देवमाली ब्यावर में भाद्रपद शुक्ल सप्तमी देह त्यागी थी। आयुर्वेद के ज्ञाता इन्होंने गोबर व नीम का औषधि के रूप में महत्व बताया। राज्य क्रांति का जनक देवनारायण जी ने भिनाई अजमेर के शासक को मारकर अपने बड़े भाई महेंदु को वहां का राजा बनाया। देवमाली ब्यावर अजमेर, यहीं पर देवनारायण जी ने देह त्यागी थी। यहीं पर इनके पुत्रों ने तपस्या की। देवधाम जोधपुरिया निवाई टोंक, यहाँ दीवारों पर बगड़ावतों के शौर्य गाथाओं के।